दोस्तों, इस टाइम बहुत सारे एंड्रॉयड यूजर्स के साथ एक कॉमन प्रॉब्लम आ रही है। उनकी mobile phone की डिस्प्ले पर जो है ऊपर से नीचे की तरफ व्हाइट कलर की Lines आ रही है। तो यहाँ पर मैं किसी भी एक ऐप को ओपन कर दूंगा, फोटोज को ओपन करूंगा तो यहाँ पर भी Lines आ रही है। यूट्यूब को ओपन करने जाऊंगा तो यहाँ पर भी मुझे कंटिन्यू ही लाइन देखने को मिलेगी। तो मैं किसी भी यहाँ पर फोन को ओपन करूंगा तो यहाँ पर भी लाइन देखने को मिल रही है। यानी कि जिस भी एक ऐप को ओपन करूंगा तो ये मुझे लाइन कंटिन्यू देखने को मिल रही है। वहीं कुछ लोगों के mobile phone ki screen par ग्रीन कलर की Lines आ रही है, वहीं कुछ लोगों की mobile phone ki screen par जो पिंक कलर की Lines आ रही है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, चाहे आपके पास कोई सा mobile phone क्यों ना हो, Samsung, Realme, Oppo, Vivo, Tecno, Infinix, Motorola या वन प्लस का कोई सा एक फोन क्यों ना हो, तो अगर आपके mobile phone की डिस्प्ले पर भी ये Lines आ रही है, चाहे एक हो या दस हो, तो आज की इस वीडियो में आपको तीन ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं। तो जिन तीन सेटिंग्स की मदद से मैं गारंटी के साथ कहता हूं, लाइव प्रूफ के साथ आज की इस वीडियो में आपको अपने mobile phone से इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाने वाला हूं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आपको वीडियोस को कंप्लीट वॉच करना है। अगर आपने वीडियोस का जरा भी पार्ट स्किप किया तो हो सकता है आपको इंपॉर्टेंट सेटिंग मिस कर जाए, देन बाद में आप कमेंट में लिखेंगे सर आपकी वीडियो से हमारी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई। तो कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है तो आइए इस वीडियो में जानते हैं। जैसा कि आपने देखा पलक झपकते ही मेरे mobile phone ki screen par वो Lines रिमूव हो गई हैं। तो कैसे मैंने उन तीन सेटिंग्स की मदद से अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया तो आइए इस वीडियो में जानते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैं किसी भी एक ऐप को ओपन करूंगा तो अब मुझे लाइन देखने को नहीं मिलेगी। ये मैंने यूट्यूब को ओपन किया तो यहाँ पर भी मुझे लाइन देखने को नहीं मिलेगी। ये मैं फोन बंद करके ओपन करूंगा, ये मैंने बंद करके वापस से ओपन किया, ये देख रहे हैं आप यहाँ पर मुझे अब वो लाइन कंटिन्यू देखने को नहीं मिलेगी। तो कैसे मैंने उसको रिमूव किया उन तीन सेटिंग्स की मदद से, आइए इस वीडियो में जानते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने mobile phone ki screen par आने के बाद सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप अपने mobile phone की सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने आपकी फोन की सेटिंग भी कुछ इस तरीके से ओपन होके आ जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर मुझे एक ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो हो सकता है आपको नीचे चल के कहीं पर आ रहा होगा मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन देखने को मिल रहा हो। तो कहने का मतलब है आपको अपने mobile phone की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप भी अपने mobile phone की सेटिंग्स में सारी की सारी इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन को निकालेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है, आपको सेटिंग नाम की एप्लीकेशन को ढूंढ के निकालना है। तो कहाँ गई मेरी सेटिंग, तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे यहाँ पर आपको अपने mobile phone की सेटिंग के ऑप्शन को ढूंढ के निकालना है। तो ये आ गया मेरा सिक्योर पेमेंट के साथ ये सेटिंग। तो आपको सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करना है। तो ध्यान रहे आपके पास जो भी एक मॉडल होगा या हर किसी mobile phone में सेटिंग का ऑप्शन दिया रहेगा। तो आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, फोर स्टेप का manage notification, permission, data usage, storage. तो आपको स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे आप स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको केची के नीचे क्लियर केची लिखा होगा रेड कलर में, तो आपको क्लियर केची के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आपको एक स्टेप बैक आना है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा फोर स्टॉप, तो आपको फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करके आपको रेड कलर में नीचे फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही इतना करेंगे तो आप डायरेक्ट से बैक आ जाएंगे। तो दोस्तों ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने mobile phone में दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग क्या करनी है, तो ध्यान से देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है। आपको वापस अपने mobile phone की सेटिंग्स को ओपन करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको नीचे बॉटम में आ जाना है। तो जैसे ही बॉटम में आएंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेंगे अबाउट डिवाइस का, यूजर एंड अकाउंट का, गूगल का, हेल्प एंड फीडबैक का। तो आपको अबाउट डिवाइस या अबाउट phone के आइकन पर क्लिक करना है। मैक्सिमम अबाउट डिवाइस होगा तो यहाँ अबाउट phone भी एक ही चीज है। तो आपको अबाउट डिवाइस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपके mobile phone का सारा का सारा बायोडेटा आ जाएगा, आपके mobile phone का बैटरी कितने एमएच है, आपका mobile phone का कैमरा कितना मेगापिक्सल है, यानी कि आपके mobile phone का सारा का सारा बायोडेटा आपके सामने देखने को मिल जाएगा। आपके mobile phone का रैम कितना है, सब कुछ देखने को मिल जाएगा, मॉडल कौन सा और वर्जन कौन सा। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है, आपको नीचे का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा बिल्ड नंबर का ऑप्शन। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, मेरे पास एक वन प्लस का फोन है और मैक्सिमम फोन्स में जो है बिल्ड नंबर का ऑप्शन वर्जन पर क्लिक करने के बाद आपको अंदर देखने को मिलता है। जैसे कि आप देखें यहाँ पर वर्जन नंबर है, तो इस वर्जन नंबर पर आपको सात बार टैप करना है, यानी कि इसको वर्जन नंबर को बिल्ड नंबर कहते हैं। बिल्ड नंबर पर सात बार टैप करना है, कितनी बार? सात बार। मैं करता हूँ एक दो तीन चार पांच छः सात। तो जैसे ही आप सात बार टैप करेंगे तो आप जो भी आपने सिक्योरिटी पैटर्न रखा होगा सिक्योरिटी पैटर्न को आपने लगा देना है। तो जैसे ही लगा देंगे आपके बता रहे हैं you are now developer, यानी कि हमारे mobile phone में डेवलपर का ऑप्शन एक्टिवेट हो गया। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा मैक्सिमम Android mobile 99% जो Android mobile phone होते हैं उनमें डेवलपर का ऑप्शन एक्टिवेट नहीं होता, वो हमें खुद से एक्टिवेट करना होता है। तो कैसे एक्टिवेट करना होता है, बहुत ही सिंपल। आपको सेटिंग में आने के बाद अबाउट डिवाइस में आने के बाद आपको वर्जन के आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको बिल्ड नंबर पर सात बार टैप करना है, तो आपके mobile phone में डेवलपर का ऑप्शन एक्टिवेट हो जाएगा। तो जैसे ही एक्टिवेट हो जाएगा अब हमें कहां मिलेगा, आपको यहाँ पर mobile phone की सेटिंग्स में आने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग या सिस्टम सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करना है। यहाँ आपको सिस्टम में मिलेगा, यहाँ आपको एडिशनल, यहाँ पर मुझे सिस्टम नहीं है, मुझे एडिशनल सेटिंग है, तो मैं एडिशनल सेटिंग के आइकन पर क्लिक करूंगा। तो जैसे ही मैं स्क्रॉल करूंगा हो सकता है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाए, तो मुझे यहाँ पर नीचे ऑप्शन देखने को मिल रहा है, जैसे कि आप देख रहे हैं बिल्ड नंबर, आप ये builder option, developer option, sorry developer option, तो आपको डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करना है, तो ये आपके डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग निकल के आ जाएगी। तो मान के चले कि आपने अपने mobile phone में डेवलपर के ऑप्शन को तो एक्टिवेट कर दिया, लेकिन आपको नहीं मिल रहा है। आप कैसे ढूंढना है, बहुत ही सिंपल है। पहले आपको एक्टिवेट करना है, फिर सेटिंग में आने के बाद डायरेक्ट आपको सर्च करना है, पहले एक्टिवेट करना है फिर सर्च करना है डी ई वी ई। ये देखिए आपके सामने डेवलपर ऑप्शन आ गया, तो आपको डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करना है, तो आपके सामने डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग निकल के आ जाएगी। अब यहाँ पर आपको कौन सी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है तो ध्यान से ध्यान आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे आप स्क्रॉल करेंगे पहला ऑप्शन मिलता है डबिंग का, फिर आपको स्क्रॉल करना है तो यहाँ पर आपको दूसरा ऑप्शन मिलेगा नेटवर्किंग का, तो आपको फिर स्क्रॉल करना है तो यहाँ पर आपको तीसरा ऑप्शन मिलेगा इनपुट का, I think ये देखिए इनपुट के साथ नीचे आपको तीसरा चौथा ऑप्शन मिलता है। फिर ड्राइंग का आपको स्क्रॉल करना है, आपको पांचवा ऑप्शन मिलता है हार्डवेयर एक्सेलरेट रेंडरिंग, तो आपको हार्डवेयर एक्सेलरेट रेंडरिंग में स्क्रॉल करना है। तो जैसे स्क्रॉल करेंगे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, तो आपको नीचे ना आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा force four X M S A A के नीचे डिसेबल एच डब्ल्यू ओवरले, तो आपको डिसेबल एच डब्ल्यू ओवरले के ऑप्शन को एनेबल करना है। तो जैसे ही आप इस ऑप्शन को एनेबल करेंगे, इस ऑप्शन को एनेबल करेंगे तो आपको नीचे डायरेक्ट से बैक आ जाना है। तो जैसे ही बैक आ जाएंगे अभी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी। अब आपको अपने mobile phone में लास्ट एंड फाइनल सेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, आपको अपने mobile phone की होम स्क्रीन पर आने के बाद जो भी ऑन ऑफ वाला बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन निकल जाएंगे, रिस्टार्ट का, पावर ऑफ का। तो दोस्तों मैं आपको बताऊं मेरे पास एक वन प्लस का फोन है, तो मुझे यहाँ पर रिस्टार्ट का आइकन दिख रहा है, तो हो सकता है आपके पास किसी और कंपनी का डिवाइस है तो आपको रिस्टार्ट की जगह रिबूट का आइकन दिख रहा हो। तो मैं आपकी नॉलेज के लिए बता दूं, रिस्टार्ट और रिबूट जो एक ही चीज है, और लास्ट सेटिंग आपको यही करनी है, आपको अपने mobile phone को एटलीस्ट एक बार रिस्टार्ट या रिबूट मार देना। तो मैं आपको बताऊंगा रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके mobile phone में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। डेटा आपके mobile phone में तब डिलीट होता है जब आप अपने mobile phone को फॉर्मेट लगाते हैं, अदरवाइज रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके mobile phone में कोई भी डेटा डिलीट होने वाला नहीं है। तो जैसे आप रिस्टार्ट या रिबूट मारेंगे तो रिस्टार्ट या रिबूट मारने के बाद जैसे ही आपका फोन वापस से खुद ही ओपन होकर जाएगा, आपको दो से तीन मिनट वेट करना है। जैसे आप दो से तीन मिनट वेट करेंगे तो आपका mobile phone खुद ही आपके सामने इस तरीके से ऑफ हो जाएगा। ऑफ होने के बाद जैसे ही आप ओपन करने जाएंगे तो आपके mobile phone की स्क्रीन की Lines ऑटोमेटिक से रिमूव हो गई होंगी। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप जो इस व्हाइट लाइन की स्क्रीन की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। इतनी छोटी सी इन्फॉर्मेशन, वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.